नमस्कार प्रजाब किसी टीवी में सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ पुजा शर्मा अची दर्श को धर्मशाला से लाइफ तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं और देख सकते हैं कि किस तरीके का मोसम जो है वो धर्मशाला में बना हुआ है बात करेंगे हम धु दिखा रहे हैं और आप देख सकते हैं कि जो धुलाधार की जो पहाडियां है पूरी तरह दुन्द के अगोश में जा चुकी है और मौसम अगर ठंड की बात करें तो बहुत अठंड धर्मशाला में फिलहाल हो चुकी है यह देख सकते हैं पहाडियों पर हिंपाद जो है दिखती थी लेकिन अब भी क्योंकि मौसम खराब है अगर धर्मशाला शहर की बात करें तो पूरा शहर धुन्द के आगोश में इस वक्त समाया हुआ है और अठंड भी बड़ी है अगर हम बात करें मौसम खराब रहने की तो दो दिन मौसम खराब रहने की जिताबनी जो हम मौसम भी भाग दोरा दी गई है और इस वक्त मौसम इस तरह का की है कभी भी बारिश जो हो सकती है लाइब तस्वीरे आप दिख सकते हैं और यह जो उठंड है क्योंकि अगर हम बात करें दस अक्तूबर के बाद बारिश जो है वो नहीं हुई है नमंबर का महीना शुरू हो गया है ऐसे में शुच किठंड जो है वो भी शहर में बढ़ चुकी है बात करेंगे बारिश ना होने की चलते किसानों की दिक्कतें भी कही न कहीं बढ़ गई है क्योंकि अब गेहुं की विजाई का वक्त जो है वो शुरू हो गया है और इसी कड़ी में अगर बारिश की बात करें तो बहुत महत पूरन किसानों के लिए भी बन जाती है शुच के ठंड से लोगों को जो है वो निजात जो है मिलेगी ऐसे में अगर हम और आसार की बात करें तो पुरे-पूरे आसार बारिश के इस वक्त धर्मशाला में दिख रहे हैं और किसी बी वक्त बारिश हो जाती है तो ज़रूर इन चीजों से निजाद अवासियों को मिलेगी लाइफ तस्वीरे क्योंकि देख सकते हैं पुरी तरह से धुन जो है वो पड़ी हुई है पुरा धर्मशाला से है इस धुन की चो पेट में है ठंड की चो पेट में है अब यह देखना होगा कि हो जाती है तो उससे निजाद मिलेगी फिलहाल दिवाली है धंडेरस आज है तो ऐसे में अगर चहल पहल की बात करें तो धर्मशाला में काफी चहल पहल जो है वो इस वक्त है और दिवाली है हर कोई दिवाली की खरिदारी के लिए धंडेरस की खरिदारी के लिए जो है व झैने के दोरा धुनके आगोश में पुरी धरम शाला सहर है लेकिन अगर बारिश वो जाती है तो वह थी आसान किसानों के लिए और लोगों के लिए हो जाएगा फिलहाल देख सकते हैं लाइफ तस्वीरे और लाइफ तस्वीरों के माधम से मैं आपको धर्मशाला की खुबसूरत तस्वीरे जो है वो दिखा रही हूं धुलाधार की पहाड़ियां हलाकि इस आगोश में ये जो धुंद है धुंद के आगोश में जो है वो प तस्वीरे पहाड़ी है जो है वो दिखेंगी अगर बारिश हो जाती है तो अम्मय पहाड़ियों पर भर्पवारी होने के संकेत है। लाति स्वीरे और पूबसूरत तस्वीर धर्मशाला शहर्ड की इसी के साथ पंजाब तीसीर की ओर से ध्रम देरिस की सभी दर्शकों को इस वक्त इस live stream को देख रहे हैं बहुत बहुत बढ़ाई हम देते हैं और यह देख सकते हैं फिल्हाल धर्मशाला से मैं आपको यह लइट तस्वीरे सांचा कर रही हूं यह देख सकते हैं पूरा धर्मशाला शहर है और पूरा शहर इस वक्त धुन के आगोश में चाया हुआ है यह लाइप दिस्वीरे धर्मशाला की और गर्जन भी आप सुन पा रहे होंगे कि गर्जन जो है वो शुरू हो गई है क्योंकि बारिश जो है वो शुरू होने वाली है थोड़ी देर में इस तरीके का मोसम जो है वो बना हुआ यह देख सकते हैं वो कितने बादल जो है वो अच्छाई हुए है पूरा अंधीरा इस वक्त धर्मशाला अमें देखने को जो है वो मिल रहा है यह देख सकते हैं लाइप दस्वीरे कुछ ही देर में जिस तरीके का मोसम बना हुआ है बारिश की बूंदे जो है वो गिरने वाली है अगर हम मैं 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 किलोट गंज भाक लाइप तस्वीरे धर्मशाला से हम आपको सांझा कर रहे हैं और सफी दरशकर से न रोध है किस लाइप ज़रूर जार से जादा से शेयर करें है पूरे परदेश में मोसम आज जो है वो खराब है और अगर धर्मशाला की बात करें तो धर्मशाला में बहुए कुछ इस त द्धनमशाला से यह लाइक तस्वीर है और आप देख पा रहे हैं कैसा मौसम जो है वो द्धनमशाला में इस वक्त बना हुआ है यह देख सकते है तो दश्कु देख सकते हैं कि इस वक्त धनमशाला में किस तरीके की स्थिती बनी हुई है और इस तरीके का मौसम जो है वो बना हुआ है काफ रिठनमशाला शेहर में इस वक्त है और हर जगा यह दुन ही दुन जो है वो दिखाई दे रही है दुलाधार की पहाड़ीं देखो किस तरीके से चिपी हुई है और लाकी बर्फवारी भी जो हिंपात जो है वो बी उची वो रहा है वहार से भी तस्वीरे वाले सामने आई हैं और अगर यहां अगर बारिश हो जाती है तो यह यह दu आदन से घास वरू कि पहाड़ी कॉत जो करनी है तो हम यह आई पर दुन झाहर पकेसान के दृब्ध भी बारिश कहीं न कहीं महत्रपुर्ण बन जाती है और इस वक्त की ये लाइफ तस्वीरे जो हम आप तक सांजा जो है विशाला से कर रहे हैं फिलहाल बने रही है हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए पंजाब किसी टीवी के साथ और मुझे दे इजाज़त किसी ओर लाइ